महापुरुषों प्यार से कहिए dhan nirankar ji. धन्य गुरु ते धन गुर सिख ने जो इक मिक हो जांदे ने। पांदे ने अवतार नाम जो अपना आप गवांदे ने। जीवन पथ पर चलते चलते कभी कभी हम उन पद चिन्हों को ढूँढने का प्रयास करते हैं जिन पर चलकर हम अपनी मंजिल तक सहज ही पहुँच जाएँ। जरा सोचिए, यदि इन पद चिन्हों को ढूंढना आसान नहीं तो क्या जीवन में इनकी छाप छोड़ना आसान है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ना ही कोई पगडंडी बनाना सरल है और ना ही उसे कायम रखना। पर इस कठिन कार्य को भी कर जाते हैं वह सूरवीर साहसी तपी त्यागी महापुरुष जिन्होंने अपने जीवन को दांव पर लगा दिया होता है। कुछ इसी प्रकार का होता है रूहानियत का मार्ग, जिसे बनाने में गुरु पीर पैगंबरों के जीवन का एक एक क्षण व्यतीत होता है और जिसे अपनाने वालों को भी कई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। यह मार्ग भले ही कठिन हो, भले ही इसमें विरोध के कांटे बिछे हुए मिलें, इस मार्ग पर चलते हुए भले ही अपने भी साथ छोड़ जाएँ, परंतु एक बार जिसने इस मार्ग पर पहला कदम रख लिया उसका सतगुरु हाथ थाम लेते हैं, कांटे स्वयं चुनते जाते हैं और उसकी राहों में फूल बिखेर देते हैं। आवश्यकता है तो रूहानियत की डगर पर केवल पहला कदम रखने की, बाकी सब कुछ सतगुरु संभाल लेते हैं। यूं तो nirantari मिशन में ऐसे बुजुर्ग महात्माओं की कोई कमी नहीं जिन्होंने सतगुरु बाबा बूटा सिंह जी से इस शाश्वत सत्य का बोध प्राप्त किया, अनेक मुश्किलों को हंसते हंसते झेला, परंतु फिर भी कुछ नाम ऐसे होते हैं जो प्रभु प्यारों की सूची में प्रथम पन्ने पर लिखे जाते हैं। उन्हीं में से एक नाम आता है भगत कोटूमल जी का। कोटूमल जी के नाम के आगे भगत शब्द लगाना अपने आप में प्रश्न है कि आपने जीवन में कौन सी डगर को अपनाया, कौन से पद चिन्ह छोड़े जो गुरसिखी की ऊंची मंजिल तक पहुंचाने वाले थे। भक्ति मार्ग पर चलने वाले इस पथिक ने सदैव अपने सतगुरु के वचनों को जीवन का आधार बनाया। सतगुरु के तुल्य दुनिया के किसी सुख वैभव या सफलता को अहमियत नहीं दी। जन्म व शिक्षा। कोटूमल जी का जन्म 12 फरवरी 1927 को अविभाजित भारत के सिंध प्रांत के गांव आराजी, जिला दादू सिंध, पाकिस्तान में श्री भोजराज हेमराजानी एवं श्रीमती मोतीबाई जी के घर हुआ। उन दिनों भोजराज जी डाक विभाग में नौकरी करते थे। आपकी प्रारंभिक पढ़ाई आराजी में ही हुई। आपकी पांच बहनें और एक छोटा भाई था।
कुछ समय पश्चात आपके पिताजी का तबादला लारकाना जिले के शहर शहदादकोट में हो गया। उस समय आप वहाँ विश्वविद्यालय में बीएससी कृषि विज्ञान की पढ़ाई कर रहे थे। पिताजी के तबादले के पश्चात अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए आप वहीं हॉस्टल में रहने लग गए, जबकि बाकी परिवार शहदादकोट जाकर रहने लगा। ब्रह्म ज्ञान की दात। शहदादकोट में पिताजी का तबादला आपके परिवार के जीवन में तब्दीली लाने वाला साबित हुआ। निरंकार की ऐसी कृपा हुई कि यहाँ nirantari मिशन के अति मधुरभाषी प्रेम रस में भीगी हुई आत्मा व चुंबकीय व्यक्तित्व के मालिक श्री लालचंद जी निरंकारी लालो जी परिवार सहित आपके पड़ोस में ही रहते थे। उस समय लालो जी ब्रह्म ज्ञान की दात प्राप्त करके गुरु चरणों के भंवरे बन चुके थे। उनकी मधुर आवाज़ में गुरबाणी के स्वर देर तक कानों में गूंजते रहते और उनके कीर्तन से आनंद की अविरल धारा बहने लगती थी। लालो जी ने सतगुरु बाबा बूटा सिंह जी से ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति की थी। वह जीवन के अंतिम क्षण तक सतगुरु बाबा अवतार सिंह जी एवं सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी के अनन्य भक्त बनकर जीवन जीते रहे। लालो जी एवं उनकी धर्म पत्नी जीत कौर जी के प्यार, नम्रता, सत्कार व सद्व्यवहार का प्रभाव आपके परिवार पर पड़ना स्वाभाविक था। लालो जी एवं जीत कौर जी की प्रेरणा से आपके माता जी और दो बहनों सुंदरी जी व कमला जी ने भी ब्रह्म ज्ञान ले लिया और घर का वातावरण ही मंदिर जैसा बनने लगा। भगत कोटूमल जी एक स्वतंत्र विचारधारा के स्वामी थे। जब आप छुट्टियों में घर आते तो घर के परिवर्तित माहौल को देखकर अचंभित हो उठते। आपकी माता जी व बहनें आपसे ब्रह्म ज्ञान लेकर अपना जन्म संवारने की बात करती, परंतु आप तो अपने कैरियर बनाने की धुन में थे ताकि पढ़ाई पूरी करके अपने परिवार व समाज के प्रति अपने कर्तव्यों को निभा पाएँ। इस प्रकार आप विश्वविद्यालय वापस चले जाते। समय का चक्र ऐसा घूमा कि हिंदुस्तान का इतिहास ही बदल गया। उन्नीस सौ सैंतालीस का वर्ष जिन्होंने अपने जीवन काल में देखा, वे आज भी उस भयानक दौर को याद कर एक असहनीय पीड़ा को महसूस करते हैं। वह वर्ष था जब मानवता त्राहि त्राहि कर उठी और इंसान के रूप में शैतान ने अपना हैवानियत एवं विनाश का तांडव नृत्य शुरू कर दिया। गांवों कस्बों में जो परिवार मिलजुल कर रहते थे, एक दूसरे के सुख दुख के साथी थे, वे धर्म व जाति के नाम पर एक दूसरे के दुश्मन बन गए। धरती का रंग इंसानों के खून से लाल हो गया। हिंदुस्तान के दो टुकड़े हो गए, भारत व पाकिस्तान। यह विभाजन केवल जमीन का ही नहीं हुआ था, बल्कि विभाजन हो गया था आस्थाओं का, विश्वास का, धर्म का और ईमान का। इस विभाजन के बाद भगत कोटूमल जी का परिवार भारत में दिल्ली के रिफ्यूजी कैंप में और उसके उपरांत ईस्ट पटेल नगर में आकर रहने लगा।
अपना देश पराया हो गया था। नए स्थान पर नए अनजाने लोग थे, जिनके बीच रहते हुए भी आप अकेला महसूस करते थे, बिल्कुल बेसहारा और बेबस। आपके पिताजी को पाकिस्तान से चलते समय जो शब्द भाई साहब लालो जी ने कहे थे, वो उनको याद आए। उन्होंने हौसला देते हुए कहा था, भाई साहब, हमारा रक्षक निरंकार है, हर समय इसी का सहारा लेना है। भारत पहुंचकर आप सतगुरु शहंशाह जी के चरणों में पहुंच जाना, बाकी सब कुछ वह स्वयं संभाल लेंगे। इन वचनों से मन को धैर्य मिला और आपके पिताजी दिल्ली आकर शहंशाह जी के निवास स्थान का पता ढूंढने लगे। तड़प दोनों तरफ से थी और बिना लंबी इंतजार किए किसी महापुरुष से संपर्क में आने के बाद शहंशाह जी के चरणों में पहुंच गए। उन दिनों शहंशाह जी का निवास स्थान दिल्ली के पहाड़गंज क्षेत्र में था। सतगुरु से भेंट करके, उनकी मीठी वाणी श्रवण करके जीवन में पुनः खुशहाली सी आने लगी। अब रिफ्यूजी कैंप से प्रतिदिन सत्संग जाना दिनचर्या में शामिल हो गया। आपके पिताजी सेवा करके खुश होते थे। शहंशाह जी ने उनकी सेवा भी यही लगा दी कि पाकिस्तान से आए लोगों को उनके बिछड़े हुए परिवारों से मिलन करवाने में एवं उनके पैसे पाकिस्तान से ट्रांसफ़र करवाने में सहायता की जाए। इस सेवा को निभाने के लिए उनके डाक विभाग का तजुर्बा व पहचान सहायक सिद्ध हुई। इस प्रकार आपके पिताजी के मन में शहंशाह जी के प्रति श्रद्धा व सत्कार बढ़ने लगा। उस समय तक भगत कोटूमल जी के परिवार में केवल दो बहनों एवं आपके माताजी ने ब्रह्म ज्ञान लिया था। आपके पिताजी शहंशाह जी का सम्मान तो करते थे, परंतु ज्ञान के लिए प्रार्थना नहीं कर पा रहे थे। पिताजी व आपको सत्संग का माहौल तो बहुत अच्छा लगता, क्योंकि वहाँ हर जाति, मजहब, धर्म, भाषा के लोग एक दूसरे के साथ परिवार की भांति प्यार सत्कार से रहते थे, कोई भेदभाव नहीं था। जबकि रिफ्यूजी कैंप में जात पात व मजहब भाषा की दीवारें इतनी मजबूत थीं कि बात बात पर लड़ाई झगड़ा करना लोगों की आदत बन गया था। एक ओर सत्संग में मिलवर्तन का वातावरण एवं विशालता थी, तो दूसरी ओर कैंप में संकीर्णता की घुटन। दिल्ली पहुंचने के पश्चात भगत कोटूमल जी शहंशाह जी के अमृत वचन सुनने के इच्छुक बनते चले गए। कैंप में सिंध प्रांत से होने के कारण आपके परिवार को अलगाव की दृष्टि से देखा जाता था, परंतु यहाँ सत्संग में उतनी ही समीपता व समानता मिल रही थी। इस प्रकार आप भी शहंशाह जी के चरणों से जुड़ गए और ब्रह्म ज्ञान की दात प्राप्त कर ली। एक दिन रात को पहाड़गंज की संगत में आपको अपने जीवन पर बोलने का समय मिला। आपके भक्ति भाव भरे वचनों को सुनकर संत निरंकारी मंडल के सदस्य व लंगर इंचार्ज भगत रामचंद्र जी बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने आपको प्रतिदिन सत्संग में आने के लिए कहा। उनके वचनानुसार आप उसी दिन से लगन के साथ उनके चरणों में रहकर सत्संग और सेवा करने लगे।
ज्यों-ज्यों सत्संग की ओर आपका ध्यान बढ़ता गया, त्यों-त्यों हर तरफ से विरोध होना शुरू हो गया, क्योंकि देहधारी गुरु को अपनाना और उसके चरणों में अपना जीवन समर्पित कर देना किसी गुनाह से कम नहीं समझा जाता था। परंतु आपका विश्वास अटूट और अडिग रहा। ज्यों-ज्यों विरोध बढ़ता गया, त्यों-त्यों आपका सदगुरु पर विश्वास दृढ़ होता गया। पारिवारिक जीवन। भगत कोटूमल जी का विवाह एक दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को श्री चूहड़मल टाहलियानी एवं श्रीमती डूलीबाई जी की सुशील व सुंदर कन्या रूपवंती जी से हो गया। रूपवंती जी का जन्म उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। उनके पांच भाई एवं तीन बहनें थीं और सभी ने ब्रह्म ज्ञान की दात प्राप्त कर रखी थी। भगत जी की दो सुपुत्रियां हैं, जिनका नाम मीरा जी एवं कौशल जी है। दोनों अमेरिका में रहती हैं एवं प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से मिशन की सेवा कर रही हैं। उनकी छोटी पुत्री कौशल जी एवं उनका जीवन साथी पाल जी प्रहलाद जी जब शुरू शुरू में अमेरिका गए तब उन्हें कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। एक बार तो उन्होंने सोचा कि सब कुछ छोड़कर वापस आ जाएं। उन्होंने भगत जी से अपनी परेशानी का जिक्र किया। तब भगत जी ने कहा कि सुमिरन करो, अपना रिमोट कंट्रोल गुरु के हाथों में सौंप दो। यदि सतगुरु चाहे तो क्या नहीं कर सकता। गुरु चाहे तो रिमोट कंट्रोल से आपकी परेशानी को दूर कर सकते हैं, बस सुमिरन करते रहो। इस प्रकार आपने अपने बच्चों को सदैव सदगुरु व निरंकार से नाता जोड़ने की प्रेरणा दी। भक्ति का रंग। ब्रह्म ज्ञान लेते ही आप तो इस निरंकार के एहसास में इस कदर जीने लगे कि दुनिया में रहते हुए भी खुद को विरक्त सा महसूस करते थे। सिंध में आप पुनर्वास विभाग में नौकरी करते थे। भारत आकर भी आपकी नौकरी लग गई थी। दातार की कृपा से अच्छा सा मकान भी मिल चुका था और जीवन में खुशहाली भी आने लगी थी। उन दिनों पहाड़गंज में संत निरंकारी मंडल ने एक प्लाट सरकार से अलाट करवा लिया था, जहां सुबह सत्संग होता और बाद में व्यवसाय के लिए प्रशिक्षण केंद्र चलता था। पाकिस्तान से आए बहुत से परिवारों के बच्चे व अन्य जरूरतमंद लोग यहां कई प्रकार के व्यवसायों की शिक्षा ग्रहण करके अपनी जीविका कमाने लगे थे। इस प्लाट में एक कच्चा शेड व कच्चा कमरा बनाया गया और यहाँ के विकास की सेवा के लिए भगत रामचंद्र जी, जो संत निरंकारी मंडल के सात सदस्यों में से एक थे, को चुना गया। भगत रामचंद्र जी जीवन भर ब्रह्मचारी रहकर गुरु भक्ति में विलीन रहे। उनकी दुनिया अपने गुरु से शुरू होकर गुरु पर समाप्त हो जाती थी। एक ही धुन थी, गुरु के हर वचन का पालन करना और गुरुमत के सिद्धांतों को स्वयं अपनाना और दूसरे गुरसिखों को भी इन्हें अपनाने की प्रेरणा देना। वह गुरुमत का चलता फिरता विद्यालय थे। यह कोटूमल जी का सौभाग्य रहा कि ज्ञान लेते ही आपको भगत रामचंद्र जी जैसे ब्रह्मनिष्ठ संत का साथ मिला। इस कर्मनिष्ठ सेवादार ने आपके सुप्त गुणों को भांप लिया और आपके सेवा के स्वभाव को सराहा भी और आपको समझाया भी कि साईं सेवा सफल है जो सतगुरु का मन मन्ने, अर्थात सेवा वही सफल होती है जो सतगुरु की आज्ञा में हो, जो अपने मन के अनुकूल नहीं बल्कि सतगुरु की इच्छा के अनुकूल हो।
इस प्रकार उन्होंने आपके अंदर निष्काम सेवा व भक्ति का बीज डाला, जो प्रफुल्लित होकर जीवन भर आपको फलदायक वृक्ष की भांति ठंडक, छाया व फल दिलाता रहा। भगत रामचंद्र जी का विश्वास सदैव अटोल रहा और जीवन के संघर्षमय समय में भी वह कभी भ्रमित या विचलित नहीं हुए थे। उनकी सिखलाई गुरसिखों को पक्का करने वाली होती थी, ताकि हर गुरसिख अंदरों बाहरों सच्चा सुच्चा, पाक साफ, कोई खोट नहीं वाली कसौटी पर पूरा उतर पाए। वह स्वयं भी अभिमान व कर्ता भाव से कोसों दूर थे और नए ज्ञानवानों को भी निष्काम भक्ति करने का मार्ग दर्शाते थे। उनका स्पष्टवादी स्वभाव सभी को अपनी ओर आकर्षित करता था। उनका गहरा प्रभाव कोटूमल जी के जीवन पर भी पड़ा। आपके जीवन परिवर्तन में भगत रामचंद्र जी का सराहनीय योगदान रहा। कोटूमल जी भगत रामचंद्र जी का दिल से सत्कार करते थे और उनकी गुरुमत के आगे सदैव नतमस्तक रहते थे। कोटूमल जी सुबह चार बजे उठकर इष्ट पटेल नगर के अपने घर से साइकिल पर ही पहाड़गंज के इस सत्संग स्थान पर पहुँच जाते। वहाँ अनेक प्रकार की सेवाएँ आपको मिल जाती, जैसे हैंडपंप से पानी निकालकर कच्चे सत्संग स्थान पर छिड़काव करना, संतों के लिए पीने का पानी इकट्ठा करके रखना, दरिया बिछाना, स्टेज सजाना, प्रसाद तैयार करना आदि। आरंभ में आपको सुबह उठना मुश्किल लगता था। एक दिन आपने भगत रामचंद्र जी से कहा कि मेरे पास तो अलार्म घड़ी भी नहीं है, इस कारण सुबह समय का पता ही नहीं चलता और कभी-कभी मैं लेट हो जाता हूँ। आप सारी सेवाएँ खुद ही कर लेते हैं, परंतु मुझे लेट आने के कारण इतनी शर्म आती है कि मैं आपसे निगाह भी नहीं मिला पाता। भगत रामचंद्र जी ने आपकी समस्या एक क्षण में हल करते हुए कहा, कोटू, यह क्या मुश्किल है, रात को सोते समय इस निरंकार के आगे अरदास करना कि सच्चे पातशाह सेवा के लिए जाना है, सुबह चार बजे से पहले नींद से जगा देना। आपने केवल अरदास करके छोड़ देना है, बाकी कार्य इस निरंकार का है। बस फिर क्या था, यह नुक्ता जीवन का भर कोटूमल जी के काम आया। रात को सोते समय अरदास का नतीजा यह निकला कि सुबह ठीक चार बजे से पहले आपको जैसे किसी ने पकड़कर उठाते हुए कहा हो, उठो संतों, सेवा का समय हो गया है। उस दिन के पश्चात तो हर रोज ही आप सेवा के मैदान में ठीक समय पर पहुँच जाते। यह सेवा आपके रोम रोम में इस कदर समा गई कि इसके बिना दिनचर्या आरंभ ही नहीं हो पाती थी। भगत रामचंद्र जी अपने इस मित्र को एक पूर्ण संत रूप में देखना चाहते थे। इसी कारण उन्होंने आपको कई परीक्षाओं में डाला। एक बार की बात है, आपको बहुत तीव्र बुखार था, पूरा शरीर गर्म तवे की भांति तप रहा था। आप उस तेज बुखार में भी कंबल ओढ़कर भवन में पहुँच गए, यह सोचकर कि वहाँ जाकर बिस्तर पर लेट जाऊँगा और भगत रामचंद्र जी को पता भी चल जाएगा कि मेरा शरीर इस समय किस स्थिति में है। जैसे तैसे घर से आप भवन पहुँचे। भगत रामचंद्र जी ने एक ओर आपका तपता चेहरा देखा और दूसरी ओर गुरसिख के विश्वास की प्रौढ़ता।
उन्होंने गुरसिख के विश्वास को पक्का करना था और समर्पित होने का अर्थ समझाना था। भगत रामचंद्र जी ने एकदम कहा, संतजन शरीर से ऊपर की अवस्था में जीते हैं। शरीर संतों के अधीन होकर कार्य करता है, ना कि संत शरीर के गुलाम बनते हैं। उठो, नल से पानी निकालो, छिड़काव करो और रोजाना की भांति सत्संग की व्यवस्था करो। शरीर निरंकार के सुपुर्द करो, इसे तंदुरुस्त करना निरंकार का कार्य है। आप ही अपना कार्य करो, बाकी कार्य निरंकार पर छोड़ दो। कोटूमल जी पर भगत रामचंद्र जी का इतना प्रभाव था कि वह संतों के वचन को गुरु का वचन समझकर मानने से कभी चूकते नहीं थे। उस दिन भी आपने वचन मानते हुए पानी हैंडपंप से निकालना शुरू किया, भवन की सफाई की और दातार की कृपा से पसीना आने से बुखार भी उतर गया और आप बिल्कुल स्वस्थ होकर अपनी ड्यूटी पर भी चले गए। इस घटना से आपका यकीन और भी दृढ़ हो गया कि तन मन धन निरंकार के हवाले करने से हमारे दुनियावी कार्य भी शीघ्रता से संपन्न होते हैं और यह आनंद भी मिलता है। उन दिनों एक और घटना घटित हो गई। आपके पिताजी जो अपनी पत्नी व बेटियों के कहने पर सतगुरु शरण में आए थे और वहाँ के माहौल ने उन्हें प्रभावित भी किया था, परंतु वह किसी भ्रम के शिकार हो गए। वह वही कार्य करते थे जिस कार्य में यश मिलता और उस यश को सतगुरु की कृपा समझने की बजाय स्वयं को ही यश का पात्र मान बैठे थे। इसी समर्पण के अभाव के कारण वह गुरुमत को न समझ सके। उनके लिए स्वयं का मान उनकी नम्रता से कहीं महत्वपूर्ण बन चुका था। कोटूमल जी के पिताजी को आपका पूर्णतया समर्पण बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। उन्हें आपका सुबह दफ्तर जाने से पहले और शाम को दफ्तर से सीधा सेवा या सत्संग में चले जाना बिल्कुल पसंद नहीं था। वह आपको परिवार के साथ बांधना चाहते थे और अनेक बार आपको अधिक से अधिक समय समाज में व्यतीत करने की सीख देते रहते थे, परंतु आप पर तो इश्क हकीकी का रंग इतना गहरा चढ़ चुका था कि कोई सांसारिक रंग अब चढ़ना कठिन था। आपकी यह जुनूनी लग्न देखकर एक बार आपके पिताजी ने अपना निर्णय सुना दिया, जो किसी परीक्षा से कम न था। घर पहुंचते ही उन्होंने बहुत क्रोधित होकर आपको हुक्म दिया, अब समय आ गया है कि आप अपने घर परिवार को चुनो या सदगुरु और संगत को। परंतु साथ ही चेतावनी भी दी कि यदि एक बार कदम घर से बाहर निकल गए तो दोबारा वापसी की उम्मीद न करना। इस कठिन परीक्षा से भी कोटूमल जी सहज भाव से ही निकल गए। आपने शारीरिक सुखों से अधिक प्राथमिकता आत्मिक आनंद को देते हुए अपने जीवन का आधार सतगुरु, निरंकार व साध संगत को चुन लिया। आपके इस निर्णय को आपकी धर्मपत्नी श्रीमती रूपवंती जी ने भी स्वीकार किया और हमेशा की तरह उस दिन भी अपने पति के साथ घर छोड़ने को तैयार हो गईं। घर वालों ने उन्हें रोकने का प्रयास भी किया, परंतु वह जानती थी कि उनका पति सही रास्ते पर अग्रसर हो रहा है। इस कारण उन्होंने पति के साथ ही जीवन सफर तय करने का निर्णय किया।
इसके उपरांत आपके लिए अपने पिता के घर के दरवाजे सदा के लिए बंद हो गए। यहाँ तक कि पिता ने अपना वारिस आपके छोटे भाई को घोषित करके सारी जायदाद उसे सौंप दी। अंतिम समय में जब वह बीमार थे, आप उन्हें मिलने गए तो भी आपको मिलने व क्षमा करने से उन्होंने इनकार कर दिया। आपने इसे भी प्रभु इच्छा समझ लिया। घर छोड़ने के उपरांत तो आपका सारा समय घर, नौकरी, संगत, सेवा और भगत रामचंद्र जी के वचन सुनने व मानने में गुजरने लगा था। भगत रामचंद्र जी की कदम कदम पर मिली सिखलाई से जीवन में रूपांतरण होने लगा था। वह छोटी सी छोटी, गहरी से गहरी गुरुमत की बात सहजता में ही समझा देते थे। संगत का महत्व, सेवा में निष्काम भाव, सदगुरु के प्रति समर्पित होने के अर्थ समझ में आने लगे थे। उन दिनों निरंकारी कॉलोनी का निर्माण कार्य चल रहा था। शहंशाह जी का निवास स्थान तैयार होते ही उन्होंने यहाँ रहकर शेष कार्य अपनी निगरानी में करवाना आरंभ कर दिया था। इस कारण पहाड़गंज में वह निरंकारी कॉलोनी से हर रोज सुबह सत्संग करने जाया करते थे। इस सत्संग से पहले एक घंटे की संगत भगत रामचंद्र जी की अध्यक्षता में होती थी, जिसमें वह गुरबाणी के किसी शब्द या किसी वेद शास्त्र से गुरुमत की गहराई की बातें समझाते थे। विचार संपन्न होते ही एक एक महापुरुष से पूछते कि इस शब्द का क्या भाव है, आज अमुक महापुरुष ने संगत में किस विषय को लिया और क्या रहमत दी। आपके इस ढंग ने सारे महापुरुषों को जागरूक होकर चेतनता से हर वचन को सुनने की आदत डाल दी। आप सदैव फरमाते थे कि संगत से वचनों रूपी प्रसाद को घर लेकर जाया करो, जिसे हर व्यक्ति तक बांटते चले जाओ, जितना बांटोगे उतना बढ़ता चला जाएगा। यह चेतनता कोटूमल जी के जीवन का आधार बन चुकी थी। अपने जीवन के उन वर्षों में भी जब आप बुजुर्गी की अवस्था में पहुंच चुके थे, आप सुबह शाम जब भी सत्संग करने कहीं जाते तो आते और जाते समय साथ जाने वाले महापुरुषों से गुरुमत संबंधित प्रश्न पूछते, सत्संग में जो श्रवण किया उस पर चर्चा करते और इस तरह अन्य महापुरुषों के जीवन में निखार व स्पष्टता लाने का प्रयास करते रहते थे। गुरमत की बारीकियां तो आपसे सीखने को मिलती ही थी, बात बात में गुरमत का पाठ पढ़ाना भी आपके स्वभाव का हिस्सा बन चुका था। भगत कोटूमल जी जीवन भर अपने सरपरस्त भगत रामचंद्र जी के उपकारों को याद करते और कर्म से सुनाते रहे। आप बताते कि कैसे विशालता व समता वाला व्यवहार करना है। एक बार आप पहाड़गंज भवन में सेवा कर रहे थे तो एक सिंधी महापुरुष आपके पास आए और ये अपने घर में सत्संग करवाने हेतु परामर्श करने लगे। आप ये अपनी सेवा छोड़कर उनसे बातचीत में व्यस्त हो गए। भगत रामचंद्र जी यह सब कुछ देख रहे थे। कुछ समय पश्चात उन्होंने आपको बुलाया और सारी बात जानने के पश्चात सहज भाव से बोले, आपने सेवा बीच में छोड़ी क्योंकि वह महात्मा सिंधी था। यदि उसकी जगह कोई गुजराती, पंजाबी, मराठी या अन्य किसी प्रांत का महापुरुष होता तो भी क्या आप इतनी ही उत्साह दिखाते और दिलचस्पी लेकर इतना समय उन्हें देते?
इस तरह बात बात पर भगत रामचंद्र जी आपकी विशालता व सहनशीलता का दायरा बड़ा करते रहते और अपने व पराये के दायरे से बाहर निकालते रहे। सेवा करने का ढंग भी भगत रामचंद्र जी ने ही सिखाया। आप बताते थे कि एक बार भगत रामचंद्र जी स्वयं थाली में लंगर डालकर मुझे देने लगे तो मेरे मुख से निकला, रहने दीजिए, आप तो महान संत हैं, मैं आपसे कैसे सेवा करवा सकता हूँ, सेवा करना तो मेरा फर्ज है। जब दो तीन बार ऐसा कहा तो उन्होंने समझाया, बेटा केवल मुख से कह देने से कोई सेवादार नहीं बन जाता। सेवादार बनना चाहते हो तो सेवक को सेवा बन आई वाला भाव अपना लो और हर सेवा को मुस्कुराते हुए स्वीकार करो। सेवा कभी छोटी या बड़ी नहीं होती, सेवा केवल सेवा होती है। जो हमें सदगुरु के निकट रखती है। उनके इन वचनों का आप पर गहरा प्रभाव पड़ा और उस दिन से झाड़ू लगाना, संतों के जोड़े रखना, पानी की व्यवस्था करना आदि की सेवा करने में आप गर्व महसूस करने लगे। आपको कोटूमल से भगत कोटूमल बनाने का श्रेय भी भगत रामचंद्र जी को ही जाता है। उन्होंने आपके भीतर से अभिमान व कर्ता भाव को पूरी तरह बाहर फेंकने के लिए कई प्रयत्न किए, जिनमें से कई मीठे और कई बड़े कड़वे भी होते थे। एक दिन आप भवन में सेवा में तल्लीन थे। सेवा संपन्न करके जब आप भगत रामचंद्र जी के पास गए तो वहाँ उनके पास पहले से ही एक महात्मा बैठे बातचीत कर रहे थे। आपको देखकर उस महापुरुष ने कहना आरंभ किया, भगत जी, कोटूमल जी कितने अनथक सेवादार हैं, सेवा में इनका जवाब नहीं, आदि आदि। भगत रामचंद्र जी उसी समय बीच में ही बोल पड़े, भाई साहब किसी भुलेखे में ना पड़ना, कोटू इसलिए भवन पर पड़ा रहता है कि बाप ने घर से निकाल दिया है, अब गुरु के बिना इसका कौन है इस संसार में। कोटूमल जी को पानी लाने के लिए बाहर भेज दिया तो भगत रामचंद्र जी उसी समय उस महापुरुष से कहने लगे, भाई साहब आपने जो अभी कोटूमल के बारे में कहा है वह इससे कई गुना बढ़कर सेवादार है, इसकी जितनी सिफत करो थोड़ी है, परंतु मैं यह सब कुछ उसके सामने नहीं कहना चाहता था ताकि कहीं सेवा का सूक्ष्म अभिमान न आ जाए, और मैं कुछ तीखा इसलिए बोला ताकि सहनशीलता व भक्ति अपनी चरम सीमा तक पहुंचकर गुरसिख की चमक को बढ़ा दे। इस प्रकार भगत रामचंद्र जी ने आपके जीवन का श्रृंगार किया। गुरमत का गहरा रंग। भाग्यवान होते हैं वे जिनके जीवन में ऐसा कोई रहनुमा होता है जो उन्हें जीवन की सर्वोत्तम मंजिल तक पहुंचने में कदम कदम पर मार्गदर्शन करता है। ऐसे ही भाग्यवान थे भगत कोटूमल जी। आपने गुरमत के रहस्य व बारीकियों को भगत रामचंद्र जी के समीप रहकर देखा, उन्हें समझा और फिर अपने विचारों, लेखों व क्रियात्मक जीवन द्वारा अन्य गुरसिखों तक पहुंचाया। आप भक्ति के सोपान पर रोशनी डालते हुए समझाते कि भक्ति का प्रथम सोपान है अपने सतगुरु के प्रति अटूट व अखंड श्रद्धा रखना। गुरसिख की श्रद्धा सांसारिक वस्तुओं या भौतिक उपलब्धियों से जुड़ी हुई नहीं होनी चाहिए, वरना सफलता मिलने पर तो श्रद्धा उत्पन्न होगी, लेकिन सफलता ना मिलने पर मन में संशय पैदा हो जाएगा। इस तरह श्रद्धा व संशय जीवन भर कदम ताल करते रहेंगे। परंतु भक्ति का नाम समर्पण है, शर्तें नहीं। भक्ति का दूसरा सोपान है सतगुरु की आज्ञा का पालन करना। हालात भक्त के प्रतिकूल हों या अनुकूल, गुरु की आज्ञा मानना ही गुरसिखी है। भक्ति का तीसरा सोपान है स्वाग्रह का अभाव, अर्थात मैं कुछ नहीं, जो गुरु की आज्ञा वही मेरा कर्म, जो गुरु की सोच वही मेरी बेहतरी। भक्त कभी पद की कामना नहीं करता, क्योंकि पद के साथ जुड़ा होता है मद, और मद के आते ही गुरसिखी के बुनियादी सिद्धांत विनम्रता व सहनशीलता जीवन से अलोप हो जाते हैं। भक्त पद को यदि सेवा रूप में संभालता है, तभी वह गुरसिख बन पाता है। यह प्राप्ति कठिन जरूर है, परंतु असंभव नहीं। भगत कोटूमल जी का स्वयं का जीवन इन तीनों सोपानों पर पूरा उतरता है। आपको संत निरंकारी मंडल में कितनी सेवाओं से नवाजा गया, भले ही वह कार्यकारिणी में लेखा जोखा विभाग के प्रभारी रहे, एचआरडी विभाग के इंचार्ज या मंडल के प्रधान, हर समय स्वयं को नम्र और दास भावना में ही रखा। आप ही अपने सदगुरु का आभार प्रकट करते हुए कहते कि दुनियावी सरकार तो अट्ठावन या साठ वर्ष के पश्चात हमारी ईमानदारी, कर्मनिष्ठा, योग्यता को नज़रअंदाज करते हुए हमें सेवानिवृत्त कर देती है, परंतु धन्य है सदगुरु जो हम जैसे भी हों सेवा का अवसर प्रदान कर देते हैं। अक्सर कहते, हम मूरख कारे लाइया नानक हरि कम में, अर्थात हम मूर्खों को सदगुरु ने हरि के काम में लगा लिया, एक प्रचारक के रूप में। भगत कोटूमल जी जहाँ भी जाते, जिस परिवार में चरण डालते, उसी का हिस्सा बन जाते थे। उस परिवार की समस्या को धैर्य से सुनते और गुरमत के किसी नुक्ते को उनके सामने रखकर बड़ी सहजता से ही समस्या का हल कर देते। एक बार आप एक परिवार में गए, उनकी तीन बेटियां थीं। परिवार के खर्चे इतने थे कि वह उनके विवाह के लिए कुछ बचत नहीं कर पाते थे, जिसके कारण पति पत्नी कुछ उदास थे। उसी समय उनकी सबसे छोटी बेटी कमरे में आई और तोतली जुबान से कुछ कहते हुए हंसती हुई बाहर चली गई। भगत जी ने पति पत्नी से पूछा, यह आपकी बेटी है, परंतु यह तो बहुत खुश है। तभी उस बहन ने कहा, भगत जी वह क्यों उदास होगी, हम बैठे हैं ना। इस पर भगत जी ने समझाया, बेटा तुम्हें भी उदास होने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारा भी तो सदगुरु बैठा है ना, ये अपने आप ही सारे कार्य कर देगा। यह सुनकर दोनों पति पत्नी ने आपको धन्यवाद दिया। आप जहाँ देखते कि वातावरण में कुछ तनाव है, मनमुटाव है, तो आप उन महापुरुषों को अपने पास इकट्ठे बिठाते और हर एक को दूसरे के पाँच या दस गुण बताने को कहते।
किसी को अपने अवगुण बताने के लिए कहते और फिर समझाते कि हर मनुष्य में कुछ गुण और कुछ अवगुण होते हैं। पूर्ण तो केवल सदगुरु होता है। किसी के गुणों के कारण प्रेम करना या अवगुणों के कारण नफरत करना सही नहीं। स्वभाव सबका अपना होता है, परंतु हमने हर एक इंसान से इंसानियत वाला नाता जरूर रखना है। गुरमत का नाता सबसे पक्का नाता है। सदैव गुरसिखी की लकीर को लंबा करते रहो, सभी के दिलों पर छा जाओगे। भगत जी जहाँ खुद सेवा के पुंज थे, वहीं सभी को सेवा की प्रेरणा देते और उनमें सेवा के गुण भरने का प्रयास करते रहते। आप सदैव कहते कि सेवा का फल केवल सेवा और भक्ति का फल हमेशा भक्ति ही होता है। आपकी प्रेरणा से कई नौजवान आपके साथ सेवा करने के लिए सुबह पाँच बजे ही पटेल नगर दिल्ली से निरंकारी कॉलोनी पहुंच जाते। एक दिन आपने सभी नौजवानों को पास बुलाकर पूछा, आप इतनी सुबह यहाँ सेवा के लिए किसी उद्देश्य से आते हैं? क्या मिशन में किसी पद पदवी की चाहत रखते हो या कोई दुनियावी इच्छा को लेकर सेवा कर रहे हो? सभी नौजवानों के पास कोई जवाब नहीं था। उन्होंने हाथ जोड़कर विनती की कि आप जो आशीर्वाद देना चाहते हैं हमें दें, ताकि गुरुदर पर तोड़ निभ जाए। आपने समझाया, बच्चों, आपने जो बनना था वो तो आपको पहले दिन ही बना दिया गया था। याद रहे, गुरसिखी के ऊपर कोई पदवी नहीं, यह पद गुरु ने हम सबको पहले दिन से ही दे दिया है। आप नौजवानों को समझाते कि इस आयु में आपके पास शारीरिक ताकत है, कुछ वर्षों के पश्चात जब शारीरिक ताकत कम होनी आरंभ हो जाएगी तब सेवा जैसी अब जोश से कर रहे हो वैसी सेवा चाहते हुए भी नहीं कर पाओगे। इसलिए जवानी में ही सेवा का मेवा खाकर भरपूर स्वाद लें। अपना उदाहरण देते हुए कहने लगे कि कुछ वर्ष पहले आपकी आयु में मैं पटेल नगर से साइकिल पर दो महापुरुषों को बिठाकर सुबह पहाड़गंज सत्संग करता, फिर नौकरी पर जाना और सायंकाल निरंकारी कॉलोनी में सेवा करने आता था। परंतु अब ऐसा नहीं है। अब शारीरिक सेवा चाहते हुए भी नहीं कर पाता। इसलिए इस समय का भरपूर फायदा उठा लो, गुजरा हुआ समय कभी वापस नहीं आता। एक बार जब भगत कोटूमल जी दूर देशों की प्रचार यात्रा पर गए थे, तब वहाँ सभी महात्मा उनके जीवन से बहुत प्रभावित हुए। उस समय उनकी छोटी बेटी की शादी होने वाली थी। एक बहन गहनों से भरा बॉक्स लेकर भगत जी के पास आई और बहुत जोर देकर कहा कि आपकी बेटी की शादी के लिए उपहार है। तब भगत जी ने उस बहन को बहुत मना किया, मगर वह बहन किसी भी सूरत में नहीं मानी। तब भगत जी ने उससे वह बॉक्स ले लिया। उनसे गुरु चर्चा करते रहे और पंद्रह बीस मिनट के बाद भगत जी ने कहा कि आपने जो बॉक्स मुझे दिया मैंने ले लिया, अब तो आप बहुत खुश हो। उस बहन ने कहा, हाँ मुझे खुशी है आपने परवान किया। भगत जी ने उस बहन से कहा, अब ये आप अपने पास रखो और मेरी अमानत समझकर इस्तेमाल करो। इस तरह से उनके मन में कभी किसी से कुछ लेने का भाव नहीं आता था, सिर्फ देने का, खुद सेवा करने का भाव होता था।
कि मैं किसी भी रूप में किसी की सेवा कर पाऊँ। आपके जीवन की प्रमुख विशेषताएँ थीं तो वह थी अहंकार रहित दृढ़ विश्वासी परिपक्व भक्ति व मायुर्ध की। आपके इन्हीं गुणों को देखते हुए उन्नीस सौ सड़सठ में बाबा गुरबचन सिंह जी ने आपको ज्ञान प्रदान करने की अनुमति देकर निरंकारी मिशन का प्रचारक बनाया। आप सभी के अपने थे। जिस किसी को भी कोई ज़रूरत पड़ती तो आप उसकी सहायता करते थे और गुरु पर विश्वास रखने की शिक्षा देते थे। आपने देश विदेश में जाकर प्रचार किया। भगत कोटूमल जी ने 5 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी से लेकर 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सतासी तक पटियाला के प्रसिद्ध गीतकार सुशील कुमार सेवक जी के साथ लगभग तीन महीने विदेश में प्रचार यात्रा की। इसी दौरान लंदन के नए सत्संग भवन का उद्घाटन भी आदरणीय भगत कोटूमल जी के कर कमलों द्वारा हुआ। इस यात्रा के दौरान आपने जर्मनी, इंग्लैंड, अमेरिका में Washington, Florida, Los Angeles, San Francisco, Yuba City, Chicago, Ann Arbor, Canada में वैंकूवर, कैलगरी, कामलूप्स, एडमिंटन और फिर टोरंटो, ओटावा तथा मॉन्ट्रियल आदि स्थानों पर सत्संग किया था। आपने संगतों को प्रेम, नम्रता, सहनशीलता और सादगी के साथ ज्ञान पर परिपक्वता व विश्वास करने की शिक्षा दी। भगत जन भगत कोटूमल जी द्वारा दी गई आपसी प्यार, नम्रता, मधुर स्वभाव व व्यवहार की सीख को आज भी याद करते हैं। निरंकार की रजा में जीना। भगत कोटूमल जी केवल नाम के ही भक्त नहीं थे, वास्तव में भगत थे जो प्रभु के किए पर कभी किंतु परंतु नहीं करते थे। इसकी रजा को मुस्कुराते हुए मानना ही आपके जीवन का ध्येय था। एक बार आप किसी महात्मा के साथ वार्षिक निरंकारी संत समागम के दौरान समागम ग्राउंड से गुजर रहे थे। रास्ते में चलते चलते उस महात्मा ने कहा, भगत जी, कल रात इतनी ठंड थी कि दो घटनाएँ ऐसी घटित हुईं जिनसे मन उदास हो गया और कई प्रकार के प्रश्न मन में उठने लगे। एक वृद्ध माता जिसे पहले ही दो बार हार्ट अटैक हो चुका था, कल रात्रि उसे फिर तकलीफ हो गई और उसे अस्पताल में आपातकालीन उपचार हेतु भर्ती कराया गया। दूसरा एक महापुरुष केवल एक माह का बच्चा लेकर समागम करने आ गया। कल रात उस बच्चे की हालत भी गंभीर हो गई। मुझे एक ही ध्यान बार बार आ रहा था कि इतने वृद्ध एवं इतने छोटे बच्चे को लेकर महात्मा समागम में क्यों आते हैं। यहाँ बीमार होने से उस शहर की संगत मंडल के अधिकारीगण व मेडिकल विभाग को कितनी परेशानी होती है, इससे क्या लाभ हुआ। उनकी बात सुनकर भगत कोटूमल जी ने पूछा कि समागम ग्राउंड के बाहर जो रेहड़ी लगाकर सामान बेचते हैं, तीन दिन में कितनी कमाई करते होंगे? उस महात्मा ने एकदम उत्तर दिया, कम से कम पाँच छः हजार रुपये।
तो हर एक ने कमाना ही है। भगत जी ने फिर पूछा, आप कितना खर्च करके समागम करने आए हो? उस महापुरुष ने कहा, छः सात हज़ार तो हमारे भी लग ही जाते हैं। भगत जी ने कहा, मुझे लगता है कि हर एक रेहड़ी वाला तो पाँच सात हज़ार कमाई करके ले जाएगा, परंतु आप तो सेवा सत्संग करने के बावजूद खाली हाथ वापस जा रहे हो। यह सुनकर महात्मा अचंभित होकर विनती करने लगा, भगत जी, यह कैसे? भगत जी ने बड़े मर्म की बात समझाई, संत जनों, जो कुछ हो रहा है यह सब इस विधाता के हुक्मानुसार हो रहा है। जिसकी जहाँ पर मृत्यु, दुख या कष्ट विधाता ने लिखा है, वह वहीं होगा। इसमें किसी का बस नहीं चलता। प्रभु के किए में हस्तक्षेप करने का अधिकार किसी गुरसिख के पास नहीं। महापुरुष मधुमक्खी की भांति फूलों के मकरंद को चूसते हैं, जो बाद में मीठा शहद बन जाता है। इसी प्रकार संत जन सदगुरु के अमृत रूपी वचनों के रस को नाम धन की कमाई बना लेते हैं। इन्हें हृदय में बसाकर जीवन जीने का लक्ष्य बना लेते हैं। भक्त निरंकार के किए पर किंतु परंतु नहीं करता, इसके किए को मानने व स्वीकार करने की शक्ति माँगता है। इस प्रकार भगत जी गुरुमत के गहरे रंग में हर एक को रंगने का प्रयास जीवन भर करते रहे। चेतनता, आप कहते गुरु घर बेटी के घर की तरह होता है, यहाँ कम से कम सेवा करवाओ और अधिक से अधिक सेवा करने में आनंद लो। दूसरे महापुरुषों को सेवा करने की प्रेरणा देना भी सेवा है। आप स्वयं कहकर भी सेवा करवाते और इतने आशीर्वाद देते जो तकदीरें पलटने वाले होते। आप जिस घर में भी जाते पूरे परिवार को समझाते कि भक्ति में संतों का सत्कार जरूरी है, यह सत्कार परिवार से शुरू करें। सास बहू को बेटी मानकर छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज कर दे और बहू सास को माँ समझकर आदर सत्कार दे। इसी प्रकार देवरानी जेठानी बहनों की भांति प्रेम से रहें तो आगे बच्चे भी इन्हीं दिव्य गुणों से भरपूर होकर समाज व मिशन में आदर सत्कार के भागीदार बने रहेंगे। इस प्रकार भगत जी ने कई घरों को स्वर्ग बनाया। भगत कोटूमल जी सदैव गुरु घर की माया को कम से कम खर्च करने और अधिक से अधिक सेवा करने के सिद्धांत को मानते रहे। आप गुरु घर की माया के प्रति बहुत सजग थे। मिशन के कोषाध्यक्ष के रूप में उन पर बड़ी जिम्मेदारी थी। संगत व समागम की नमस्कार रूपी भेंट को गिनकर बैंक में जमा करवाने तक आप पूरा ध्यान रखते। रविवार व समागम के दिनों में तो इस सेवा को करने के लिए कई स्थानों से महापुरुष आते। आप उनको समझाते, आपके सामने कितनी माया पड़ी है, परंतु यदि कोई इसमें से एक रुपया भी उठाकर अपनी जेब में डाल लेगा तो यह जहर का काम करेगा। यदि किसी को बहुत ज़रूरत भी है तो इस निरंकार प्रभु से मांगो, क्योंकि तुम उठाओगे तो दो हाथों से उठाओगे, परंतु प्रभु देगा तो हजार हाथों से देगा। इसीलिए ब्रह्म ज्ञानी चेतन होते हैं, घाटे वाला कार्य नहीं करते। एक बार कोई महात्मा देसी घी का एक कनस्तर भेंट कर गया। एक माता जी ने उसमें से घी निकाला और अपने खाने में डाल लिया। आपने उसे भी समझाया कि गुरु घर में आई किसी भी भेंट को गुरु के आदेश व अनुमति के बिना प्रयोग करना जहर खाने के बराबर है।
गुरु अपने हाथों से दे या अपने संतों के हाथों से दिलवाए तो वही पदार्थ अमृत बन जाता है। एक बार भगत जी की बहन ने उनसे पूछा कि संतों महापुरुषों के जीवन में कष्ट, दुख व बीमारी क्यों आती है? वो तो प्रभु भक्त होते हैं, सेवा सुमिरन और सत्संग भी करते हैं, फिर भी ऐसा क्यों? तो भगत जी ने उत्तर दिया कि सत्संग भवन में रोज प्रभु का यशोगान ही होता है, संगतें आती हैं, सुंदर सुंदर भजन और विचारें होती हैं, फिर भी सत्संग भवन की सफ़ेदी तो करवानी ही पड़ती है। कहीं से दीवारों की टूट फूट हो जाती है तो मरम्मत भी मिस्त्री से करवानी ही पड़ती है। ठीक इसी तरह ये पांच तत्वों से बना शरीर है, इसमें जब कुछ कमी आ जाती है तो इसका भी इलाज डॉक्टर से करवाना ही पड़ता है। एक बार पटेल नगर दिल्ली सत्संग भवन में भगत जी ने अपने प्रवचनों में फरमाया कि जब किसी व्यक्ति का ऑपरेशन होता है तो उसके ऑपरेशन वाले स्थान को अनेस्थीसिया के इंजेक्शन द्वारा शून्य कर दिया जाता है, जिससे उस स्थान पर ऑपरेशन किए जाने का अर्थात शरीर के उस स्थान पर कैंची, चाकू या चीड़ फाड़ का कार्य होते हुए भी उस व्यक्ति को कोई दर्द महसूस नहीं होता। इसका अभिप्राय यह नहीं कि उस स्थान पर ऐसा कार्य करने से तकलीफ नहीं होती, बल्कि इसका अभिप्राय यह है कि उस व्यक्ति को ऐसी दवाई के प्रभाव में लाया गया जिसके कारण उसे उस तकलीफ का पता ही नहीं चला। ठीक इसी तरह ब्रह्म ज्ञानी के जीवन में भी आम सामाजिक प्राणी की तरह उतार चढ़ाव, सुख दुख आते तो रहते हैं, परंतु ब्रह्म ज्ञान के प्रभाव में होने के कारण उस पर इन चीज़ों का असर नहीं होता। जैसे सर्दी के मौसम में जो व्यक्ति स्वेटर, गर्म कोट, पैंट, साल इत्यादि पहन लेते हैं, वो आराम से घूम फिर सकते हैं। इसका अभिप्राय यह नहीं कि उनके लिए सर्दी है ही नहीं, बल्कि इसका अभिप्राय यह है कि उनके पास सर्दी के प्रभाव से बचने के उपाय मौजूद हैं। इसी तरह ब्रह्मज्ञानी के पास समय के सागर की लहरों से उठने वाले तूफानों में भी उसका प्रभाव ग्रहण न करने की ताकत होती है। भक्त जी हर वक्त ही सुमिरन करने पर जोर देते थे और पास बैठे गुरुमुखों से कोई ना कोई गुरुमत का प्रश्न पूछ लेते ताकि उनका ध्यान गुरु से जुड़ा रहे। आप समझाते कि जब भी बैठो, जहाँ भी बैठो, इस निरंकार प्रभु का ही गुणगान किया करो। जब कभी सेवा भी करते हो तो वहाँ दूसरी दुनियावी बातें ना करके सिर्फ भक्ति की ही बातें किया करो। ऐसे दृढ़ विश्वासी संत महात्मा भगत जी को सत सत नमन। गुरसिखी की मर्यादा। आप स्वयं भी गुरसिखी की मर्यादा में रहते और अन्य महापुरुषों को भी गुरसिखी की मर्यादाओं का पालन करने की प्रेरणा देते। संगत में कैसे बैठना है, कैसे मनोवृत्ति को सत्संग में एकाग्र करना है, ऐसी छोटी छोटी बातों को समझाते थे। संगत में दीवार के साथ टेक लगाकर कोई बैठता तो उसे समझाते थे कि बेटा, दीवार जड़ होती है। यदि हम संगत में जड़ का सहारा लेकर बैठेंगे तो हम भी जड़ हो जाएँगे। यदि कोई शारीरिक मजबूरी नहीं हो तो हमें सत्संग में चेतन होकर बैठना चाहिए। यदि चेतन होकर बैठेंगे तो हमारे अंदर चेतनता आएगी। भगत जी अक्सर दूसरे महात्माओं को पहल दिया करते थे। खुद को हमेशा पीछे रखने की कोशिश करते थे। अक्सर डॉक्टर देशराज जी के साथ संगतों में जाते थे और खुद को उनके पीछे ही रखते थे और सभी का बहुत सत्कार करते थे। स्टेज पर बैठने या संगत में बोलने की कभी इच्छा नहीं रखते थे। एक महात्मा ने अपनी आप बीती बताते हुए कहा कि उसे शराब पीने की बहुत बुरी आदत थी। शाम के आठ बजते ही वह बेचैन हो जाता था। यह बात भगत जी जानते थे। भगत जी अक्सर सात से आठ बजे के बीच उसके घर आ जाते और वह परेशान हो जाता था कि अब वह क्या करे। उनके घर आने से पहले ही वह घर से निकलने की कोशिश करता था। फिर उसने एक दिन भगत जी से विनती की कि मैं शराब छोड़ने की बहुत कोशिश करता हूँ, मगर छूटती नहीं। मेरा उठना बैठना ऐसे लोगों में है कि मुझे शराब पीनी ही पड़ती है। तब भगत जी ने उसे समझाया कि अपनी कोशिश से तो हम कुछ नहीं कर सकते। आप इस गुरु के आगे अरदास करो, इसके आगे गिड़गिड़ाओ कि सच्चे पातशाह मेरी कोशिश काफ़ी नहीं है, आप कृपा करो, आप छुड़ाओ। उसने ऐसा ही किया और जब वह एक पार्टी में गया तो वहाँ उसके हाथ में गिलास थमा दिया गया। उसका मन भी कर रहा था पीने को और वह मन ही मन अरदास भी कर रहा था। जैसे ही उसने गिलास मुँह से लगाया, उसे लगा कि वह गटर का पानी पी रहा है और उसने उसे वहीं थूक दिया और वो दिन और आज का दिन उसने कभी शराब नहीं पी। भगत कोटूमल जी को कोई बहुत भला बुरा कहता तब भी आप सुमिरन करते, कोई तारीफ करता प्रशंसा करता तब भी आप सुमिरन करते। जब उनसे पूछा जाता कि भगत जी आप तारीफ सुनकर भी सुमिरन करते हैं और बुराई सुनकर भी, ऐसा क्यों? तभी आप कहते कि तारीफ भी निरंकार की, बुराई भी निरंकार की, सब इसी का दिया है, इसकी वस्तु इसी को सौंप देनी चाहिए। एक प्रबंधक के रूप में भगत कोटूमल जी निष्पक्ष एवं कुशल प्रबंधक थे। उनकी सहनशीलता व प्रेम हर महापुरुष के हृदय को जीत लेता था। यही कारण था कि कोई महात्मा किसी घरेलू समस्या में उलझ गया या कोई किसी सरकारी या सामाजिक पक्षपात का शिकार बन गया, सभी आपके पास आकर दिशा निर्देश भी लेते और धैर्य भी पाते थे। मिशन की प्रबंध व्यवस्था में भी आपका विशेष योगदान रहा। जहाँ भी प्रबंध संभालने की जरूरत पड़ी, वहीं सदगुरु का आदेश पाकर आप पहुँच गए। आपके मधुर व्यवहार से हर स्थान पर माहौल भी खुशनुमा बन जाता था। ऋषि व्यासदेव जी के ब्रह्मलीन होने के बाद बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने उनको मुंबई का हिसाब किताब तथा प्रबंध देखने के लिए मुंबई भेज दिया। वहाँ पर आपने पूर्ण गुरुमत में रहकर पूरा प्रबंध संभाला। मुंबई की सारी संगत उनके जीवन से बहुत प्रभावित हुई। मुंबई में रहते हुए आपको एक साल हो गया था। मुंबई समागम में संगत में खड़े होकर महापुरुषों ने बाबा जी से प्रार्थना की कि भगत कोटूमल जी को यहीं पर भेज दें। तब बाबा जी ने कहा कि दास इनको एक ब्रांच के लिए नहीं रोक सकता, इनकी ज़रूरत केंद्र में ज़्यादा है। ऐसे गुरु का विश्वास जीता था इस महात्मा ने। मिशन की सेवाओं में योगदान। उन्नीस सौ छप्पन में आप और आपकी पत्नी रूपवंती जी पटेल नगर वाला घर छोड़कर पहाड़गंज में रहने चल लगे थे। वहाँ आप पहले से भी अधिक तन मन धन से सेवा में व्यस्त रहने लगे थे। उन्नीस सौ साठ में भगत रामचंद्र जी ने अपनी जीवन यात्रा संपन्न की। आपको यह शारीरिक बिछोह आसानी लगा, परंतु भगत रामचंद्र जी की ही शिक्षा की जीवन में कभी किसी व्यक्ति विशेष से नहीं जुड़ना, हर समय सदगुरु निरंकार का सहारा लेना है, ने ही आपको संभाला। भगत रामचंद्र जी के बाद पहाड़गंज संगत की ज़िम्मेदारी प्रमुख रूप से शहनशाह जी ने आपके कंधों पर डालते हुए फरमाया था, भगत रामचंद्र जी शरीर करके हमारे बीच नहीं रहे, परंतु अब भी वह हमारे बीच मौजूद हैं। एक नया रूप और नया नाम लेकर आज से कोटूमल जी इस संगत का कार्यभार संभालेंगे और संगत इन्हें भगत कोटूमल कहकर पुकारेगी। इन वचनों से एक आभास ज़िम्मेदारी का, एक नया एहसास कृतज्ञता का अरदास के रूप में बदल गया और ये आपने शहनशाह जी के चरणों में नमस्कार करते हुए वरदान मांगा कि यह एहसास बना रहे कि यह ज़िम्मेदारी निभानी भी आपने है। मुझे सुमति व शक्ति देना कि आपके आदेशानुसार कार्य कर सकूँ। इस प्रकार उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ पचहत्तर तक आप भगत कोटूमल बनकर साध संगत पहाड़गंज की सेवा संभालते रहे। उन्नीस सौ चौवन में संत निरंकारी कॉलोनी की रूपरेखा निखर कर सामने आ चुकी थी। अब संत निरंकारी मंडल का मुख्यालय भी निरंकारी कॉलोनी में स्थित हो चुका था। सात सदस्यों वाली कमेटी में पूज्य जुगल किशोर जी कोषाध्यक्ष थे। मई उन्नीस सौ तिहत्तर में उनकी जीवन यात्रा संपन्न होने के पश्चात सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी ने सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर में उनके स्थान पर आपको मंडल का सदस्य घोषित किया और कोषाध्यक्ष की ज़िम्मेदारी आपको सौंप दी। इस समय आप सरकारी नौकरी भी कर रहे थे और कोषाध्यक्ष की सेवा भी निभा रहे थे। जब ये आप नौकरी से सेवानिवृत्त रिटायर हुए तो आप अपना सारा समय सेवा में लगाने लगे। इसके अतिरिक्त अन्य सेवाओं से भी सदगुरु ने आपको नवाजा। जब संत निरंकारी मंडल ने हरियाणा के सोहना नगर में एक कॉलेज का शुभारंभ किया तो सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी ने आपको उस कॉलेज के चेयरमैन की सेवा प्रदान की। आपको भले ही इस क्षेत्र का कोई तजुर्बा नहीं था, परंतु सतगुरु की रहमत पर विश्वास पक्का था कि सतगुरु जिससे जो चाहे, जब चाहे सेवा करवा सकता है, क्योंकि कार्य तो स्वयं सतगुरु करते हैं, गुरसिखों के तो केवल नाम होते हैं। कई वर्ष तक आपने बड़ी तन्मयता से इस सेवा को भी कोषाध्यक्ष की सेवा के साथ साथ निभाया।
कॉलेज की गतिविधियों का विस्तार हुआ, काम बढ़ने लगा, परंतु आपकी मेहनत, नम्रता व विश्वास से हर कार्य सुचारू ढंग से सफल होता रहा। जब कॉलेज डिग्री कॉलेज से प्रोन्नत होकर पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बन गया तो बढ़ते हुए कार्यों के लिए अधिक समय वहां देने की आवश्यकता महसूस करते हुए आपको उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ बयासी तक कॉलेज के चेयरमैन की सेवा करने के उपरांत इस जिम्मेदारी से मुक्त कर दिया। उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियासी और फिर उन्नीस सौ छियानवे से अप्रैल 2006 तक सतगुरु बाबा जी ने आपको मंडल के सेवादारों के हितों के लिए मानव संसाधन विभाग की जिम्मेदारी सौंप दी। उन्नीस सौ छिहत्तर में आप रूपवंती जी के साथ पहाड़गंज से निरंकारी कॉलोनी आ चुके थे। आप जीवन भर कोषाध्यक्ष की जिम्मेदारी निभाते रहे। अब तक तो मिशन देश के कोने कोने में फैल चुका था और विदेशों में भी मिशन की कई ब्रांचें खुल चुकी थीं। मंडल को विस्तृत रूप दिया गया और ये आपके कार्य में सहयोग देने के लिए आपके साथ आदरणीय डी आर सिक्का जी को जोड़ दिया गया। उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर जीवन के अंतिम श्वास तक आप संत निरंकारी मंडल के वर्किंग कमेटी के सदस्य भी रहे। कई वर्षों तक संत निरंकारी पत्रिका के प्रकाशन में भी योगदान देते रहे। एक मई 2006 से आपको संत निरंकारी मंडल के प्रधान के रूप में सेवा बख्शी गई। जब ये आपको मंडल का प्रधान बनाया गया तो सभी महापुरुष आपको मुबारकबाद देने लगे। तभी आपके चेहरे पर कोई भाव नहीं था। भगत जी कहते कि अकाउंट की सेवा भी मेरे गुरु की है और प्रधान की सेवा भी इनकी है। मैंने तो गुरु की सेवा करनी है, वो जो चाहें वो सेवा मुझसे ले लें, इसमें मेरा क्या है। इस तरह से आपका जीवन निर्लेप रहा। अपने सेवक की आपे राखे। जब गुरसिख तन मन धन गुरु के सुपुर्द कर देता है तो उसके सभी कार्य स्वयं सदगुरु करता है। सदगुरु किसी भी घट में बैठकर अपने भक्त को संकट से निकालता है। भगत कोटूमल जी अपनी जीवन गाथा सुनाते थे कि जब उन्हें पिता ने संगत करने व गुरु को ना छोड़ने के कारण अपनी जायदाद से बेदखल कर दिया तो थोड़ी देर के लिए तो मन विचलित हो उठा। पिता ने सब कुछ भगत जी के भाई को दे दिया था। आपको लगा कि आपके पास ना कोई पूंजी है, ना खुद का मकान, ना कोई बचत, अब गुजारा कैसे होगा। उसी समय आवाज़ आई, क्यों विचलित होता है? जब तन मन धन गुरु का है तो तेरी ज़रूरतों का ध्यान भी तो गुरु को ही है, तू क्यों चिंता करता है? एकदम मन शांत हो गया और दातार ने आपके सारे कार्य भी कर दिए। इसी प्रकार आप एक घटना और बताते थे कि जब आपकी बेटी की शादी होनी थी तो पास में कोई बचत की रकम नहीं थी। पति पत्नी का चिंतित होना स्वाभाविक था। सतगुरु के चरणों में अरदास की, तभी अंतरात्मा से आवाज़ आई, भगत जी चिंता छोड़ो, कार्य शुरू करो, बाकी इंतजाम करना मेरा काम है। आप हैरान थे कि इतने सुंदर ढंग से बेटी की शादी भी हो गई और इतने पैसे बच भी गए कि आप दोनों पति पत्नी अमेरिका व कनाडा का टूर भी कराए।
जब आप नौकरी से रिटायर हुए तो सारा समय मिशन की सेवा में लगाने लगे। किसी भी महान व्यक्ति को यदि उसकी पत्नी का पूर्ण सहयोग मिले तो उस व्यक्ति के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता। ऐसा किरदार ही आपकी पत्नी रूपवंती जी ने निभाया। जीवन के हर मोड़ पर उनका सहयोग व प्रेम आपको मिला। पहाड़गंज में जब आप सरकारी नौकरी करते थे तो दफ्तर जाने से पहले भवन में सेवा, फिर संगति और संगत संपन्न होने के बाद पूरी व्यवस्था समेटने के पश्चात आप सीधा दफ्तर पहुँचते थे। सायंकाल भी दफ्तर से सीधा निरंकारी कॉलोनी या कहीं सत्संग करके देर रात को घर पहुँचते थे, परंतु रूपवंती जी ने कभी शिकवा शिकायत नहीं की। वह सुबह तीन बजे उठकर आपके लिए दिन भर का खाना तैयार करती थीं। मुस्कुराते चेहरे से आपको दिन भर के लिए विदा करती थीं। शारदा भाटिया जी एक घटना याद करती हुई कहती हैं कि घर में हमारे बच्चे अभी छोटे थे, तोतली जुबान में जब गीत बोलने लगे तो सारे महापुरुष उन्हें इनाम के तौर पर माया देते। तब भगत जी उन बच्चों को कहते, बेटा इन्हें नमस्कार में डाल दो। आज तक उन बच्चों में वही आदत बनी हुई है। जब हम चरणों पर नमस्कार करते तो कभी हाथ से चरण स्पर्श करते, कभी सिर चरणों पर छूने से पहले ही उठा लेते तो वे हमारे सिर को पकड़ कर चरणों से लगा ले देते थे। कहते थे, पुत्र जब नमस्कार करो तो चरणों से माथे को अच्छी तरह लगाया करो, इसी से किस्मत की लकीरें बदलती हैं। वाकई ही हमने लकीरें बदलती हुई देखी। जब हम चरणामृत बनाते थे तो कहते, पहले अच्छी तरह दिल से नतमस्तक होकर नमस्कार करो, फिर चरणामृत बनाकर पीने से तन का रोग जा सकता है। प्रायः संगत में हम जाते हैं तो कुछ सुनते हैं और भूल जाते हैं, किंतु भगत जी ने ऐसी आदत डाली कि आते ही कहते, आज क्या विचार आए जरा सुनाना। हमें कदम कदम पर गुरु की शिक्षाओं के साथ जोड़ते रहे, संगत के साथ, सेवा के साथ, सुमरन के साथ जोड़ते रहे। अंतिम यात्रा 23 जून 2006 को भगत कोटूमल जी अपना नश्वर शरीर त्याग कर ब्रह्मलीन हो गए। उस समय आपकी आयु उन्यासी वर्ष की थी। संत निरंकारी कॉलोनी स्थित उनके निवास से अपराह्न चार बजे अंतिम यात्रा आरंभ हुई। इससे पहले उनके पार्थिव शरीर पर संत निरंकारी मंडल के पदाधिकारियों ने पुष्प मालाएँ अर्पित की। उनके पार्थिव शरीर को एक खुले वाहन में रखा गया। आगे सेवा दल का बैंड चल रहा था। 26 जून 2006 को भगत कोटूमल जी का श्रद्धांजलि समारोह दिल्ली में ग्राउंड नंबर आठ में रखा गया। श्रद्धांजलि समारोह में संत निरंकारी मंडल के व भारत के कई नगरों से आए हुए संत महापुरुषों ने भगत जी के परोपकारों व शिक्षाओं का वर्णन किया। कवियों व गीतकारों ने आपकी सेवाओं व गुरुमुखता की चर्चा अपने गीतों व कविताओं में की। अंत में भगत जी की सुपुत्रियाँ बहन मीरा जी एवं कौशल जी ने एक भक्ति भरी रचना द्वारा परिवार के लिए सब्र संतोष की याचना की। देश के अनेक शहरों से श्रद्धालु जन एवं अनेक राज्यों के जोनल इंचार्ज भी उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करने हेतु सम्मिलित हुए। श्रद्धांजलि समारोह में सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने फरमाया, साध संगत भगत कोटूमल जी ने गुरमत के पहलू को उज्जवल रखा और जो भी सेवाएं सौंपी गईं उन्हें पूर्ण भक्ति भाव के साथ सुंदर ढंग से निभाया। प्रबंधकीय जिम्मेदारियों को भक्ति के ऊपर हावी नहीं होने दिया, बल्कि गुरमत को ही मजबूती देते रहे। भगत जी ने भक्ति भरा सुंदर जीवन व्यतीत किया। सत्य की दात को प्राप्त करके अपना जीवन सफल किया और इसे अपने तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि सत्य को अपना कर औरों को भी प्रेरणा दी। भगत रामचंद्र जी से गुरमत का पाठ पढ़ते रहे और शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी की शिक्षाओं को जीवन भर धारण किए रहे। ब्रह्मलीन संत जुगल किशोर जी के पश्चात साध संगत की माया की संभाल की सेवा उन्हें प्राप्त हुई। जो जो भी सेवा उन्हें मिली उन्होंने वह बहुत ही जिम्मेदारी के साथ निभाई। उनका जीवन स्वच्छ और सुंदर था। अमेरिका व कनाडा की प्रचार यात्रा के दौरान वहाँ गुरमत की छाप छोड़कर आए। उन देशों में रहने वाले भक्तजन भगत जी द्वारा दी गई सीख, आपसी प्यार आदि को आज भी याद करते हैं। उन्होंने भक्ति और गुरमत को मजबूत किए रखा और शब्दों की बजाय व्यवहारिक जीवन द्वारा कर्म करके गुरमत की प्रेरणा दी। वे यही भाव मजबूत रखते रहे कि सेवादारी का मतलब जिम्मेदारी का एहसास रखना है। सेवा के लिए सदैव तत्पर रहने वाले भगत जी का जीवन गुणों से भरपूर था। ऐसे जीवन बिरले ही होते हैं जिनके जीवन में ऐसी खूबियां देखने को मिलती हैं। भगत जी का जीवन अहंकार रहित था। वे निरोल गुरमत को महत्ता देते थे। दृढ़ विश्वास के साथ ज्ञान पर परिपक्वता रखते हुए वे महक ही देते रहे। प्रेम, नम्रता, सहनशीलता और सादगी जैसे गुण उनके जीवन से सहज ही झलकते थे। अवतार वाणी के यह शब्द आप पर सही उतरते हैं। गुरसिक्खां दी हो निशानी, बचन गुरु दा पालण ओ, हंस हंस के पै भाड़ा मानण, हुक्म कदे ना टालण ओ। dhan nirankar ji.